दोस्तों नमस्ते। आज हम जा रहे हैं मूंग की सब्जी बनाने। ऐसे फ्राई करेंगे इसको, आप मूंग फ्राई भी बोल सकते हैं, सब्जी भी बोल सकते हैं। ये हमने मूंग की दाल ली है खड़ी वाली, कितने अच्छे से अंकुरित हुआ है। इसको हमने सात से आठ घंटे पानी में भिगो के रखा था। फिर अच्छे से धुल के एक छन्नी वाले में इसको छान दिए, पूरा पानी निकाल के इसको कॉटन के एक कपड़े में बांध के आठ से दस घंटे के लिए गर्म जगह जैसे कम्बल हो गया किसी चीज़ के अंदर डाल देंगे, फिर ऐसे अंकुरित हो जाएगा। देखिए कितना अच्छा से अंकुरित हुआ है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हम इसका सब्जी या फ्राई कुछ भी बोल सकते हैं, वही बनाएंगे। अब हमने इसको अच्छे से निकालने के बाद नहीं धुलना है, क्योंकि हमने इसको अच्छे से धुला था, नहीं तो इसके अंकुरित जो है ये आंखें टूट जाएंगे। हमने इधर कुकर रख दिया है, इसमें थोड़ा सा पानी रखा है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पानी रखेंगे। अब ये जो हमने मूंग लिया है इसको इसमें डाल के दो देंगे और बहुत ज़्यादा भी नहीं हमें उबालना है और बहुत कम भी नहीं, बस ये थोड़ा से हल्की सी दाल फूट जाएगी क्योंकि ये दाल अच्छे से है। हम इसको बिना उबाले भी बना सकते हैं, पर क्या है थोड़ा अगर हम ऐसे फ्राई करेंगे थोड़ा ये टाइट रहती खाने में, इसलिए उबालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको हम डाल देंगे उबालने के लिए ऐसे। हमें इसमें नमक वमक कुछ भी नहीं डालना है, ऐसे उबालना है। नमक डालने से क्या है ये फूट जाएगी एकदम से दाल, इसका आंखा जो है ये अलग हो जाएगा, इसलिए हमें ऐसे एक से दो सीटी लगा देंगे, फिर इसको बंद कर देंगे। अब हम ढक्कन को ढक्कन लगा दिया है कुकर का। अभी तेज रखेंगे गैस को, जैसे इसमें सीटी आ जाएगी तो एकदम स्लो कर देंगे, ज़्यादा तेज में भी नहीं पकाना है इसको। देखिए उबल गई है, ये अच्छे से फूट गई है। अब हम इसको छान लेंगे, एक छन्नी में धर के इसका पानी निकाल लेंगे पूरा, फिर साइड में रख देंगे। अब हम मूंग दाल फ्राई करने के लिए इधर तड़का रख लिए हैं। उसका प्याज है, टमाटर, हरी मिर्ची, लहसुन, कढ़ी पत्ता, मूंगफली। अब हम सबसे पहले इसको तड़के को अच्छे से काट लेंगे सारा। अभी हमने तड़के को अच्छे से काट के रख दिया है, इधर कढ़ाई रख दिए हैं। अभी हमने थोड़ा सा तेल डाल दिया है, तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम मूंगफली भून लेंगे। भूनने से क्या है टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हमें कच्ची नहीं डालना है, पर जिसको कच्ची मूंगफली पसंद है वो कच्चा मूंगफली भी डाल सकते हैं। अभी हमने मूंगफली को अच्छे से भून लिया है, अब इसको निकाल लेंगे। अभी हमने दोबारा तेल डाल दिया है। अब थोड़ा सा तेज पत्ता, गरम मसाला डालेंगे, कढ़ी पत्ता डाल देंगे, प्याज, लहसुन, मिर्ची डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे।
इसमें टमाटर डाल देंगे। तड़का आधा हो गया है, अभी थोड़ा सा बाकी है। इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। अब हम इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची, स्वाद अनुसार नमक, गरम मसाला। अब हम इसको मिक्स कर देंगे इसमें सब अच्छे से। अब हम इसमें मूंगफली डाल देंगे, क्योंकि हमने पहले से मूंगफली भून के रखा है तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। हमने जो ये मूंग दाल फ्राई करके रखा था इसको डाल देंगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। इसको हम एक बार चेक कर लेंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे क्या है लग जाएगा, ऐसे थोड़ा जल जाएगा फिर, क्योंकि हमने पानी भी नहीं डाला है इसमें। और इसको अब हम इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी के तैयार हो गया है मूंग दाल। अब इसको हम निकालेंगे। हमने मूंग दाल बना के तैयार कर दिया है। आप इसकी सब्जी भी बना सकते हैं, नहीं तो ऐसे मूंग दाल फ्राई बना सकते हैं जैसे हमने बनाया है। आप इसको रोटी से या चाय के साथ भी खा सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। आप लोग को पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना।